RSS, BJP और हिंदुस्तान के 3-4 अरब पती देखिए ये जो चुनाओ है ये संविधान को बचाने का चुनाओ है RSS के लोग, BJP के लोग संविधान को खतम करने की कोशिश कर रहे हैं लोग तंत्र को खतम करने की कोशिश कर रहे हैं और इंडिया गटबंदन लोग तंत्र को और संविधान को बचाने की कोशिश कर रहा है आज तक हिंदुस्तान के गरीब लोगों को जो मिला है तलितों को, पिछणों को, आदिवासियों को जो मिला है वो सम्विधान से मिला है अगर सम्विधान कतम हो जाएगा तो जो भी प्रगति हुई है गरीमों के लिए जो भी किया गया है वो सब बंद हो जाएगा मैं आपको दो-तीन उधारन देना चाहता हूँ दो-तीन आकड़े देना चाहता हूँ आज हिंदुस्तान में 22 ऐसे लोग हैं जिनके पास उतना ही दन है जितना 70 करोड हिंदुस्तानियों के पास है आप सोचिए एक तरफ 22 लोग दूसरी तरफ 70 करोड लोग हिंदुस्तान नरेंद्र मोदी के हिंदुस्तान में 70 करोड लोग हिंदुस्तान में ऐसे हैं जिनकी आमदनी 100 रुपए से कम है एक तरफ अंबानी अधानी देश का पूरगपूरा धन उनको दिया जाता है और दूसरी तरफ देश के गरीब लोग किसान मजदूर छोटे वियापारी और ये दस साल से नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं कभी आपका ध्यान इदर ले जाएंगे और जब आप इदर उदर देखोगे नरेंद्र मोदी हिंदूस्तान का धन वो ही पाँच दस पंदरा लोगों को पक्राते जाते हैं नाम आपने सुने हैं अदानी, अम्बानी, अदानी जी को देखिए हिंदुस्तान के सब एरपोर्ट, सब पोर्ट, पावर, भिजली, खदाने, सोलर पावर, विंड पावर, डिफेंस, सारा का सारा, नरेंद्र मोधी जी ने अदानी जी को पकड़ा दिया है तो अब सवाल उठता है, हमारा गटबंदन क्या करने जा रहा है, देखिए, ये जो बीडेपी के लोग बोल रहे हैं, कि इतनी सीटे आएंगे, उतनी सीटे आएंगी, मैं सीधा बता देता हूँ आपको, इनको 150 से जादा नहीं मिलने वाली है ये जो भी कहना चाहें, कहलो, 150 से एक जादा नहीं आने वाली अब हमारा गटबंदन क्या करेगा, मैं आपको सीधा बता देता हूँ देखिए, नरेंद्र मोदी जी ने 22-25 लोगों का 16 लाग करोड रुपया कर्जा माद किया है 16 लाग करोड रुपया मतलब, जितना हमने किसानों का कर्जा माद किया था आपको याद होगा, याद है? याद है ना? जितना हमने किसानों का कर्जा माद किया, अगर आप उसको 25 बार माद करो उतना पैसा नरेंद्र मोधी जी ने हिंदुस्तान के 4-5-10 उद्योग पतियों को दिया है करदा माफ करके 25 साल का मन्रेगा का पैसा उनका माफ हुआ है तो अब गटबंदन ने निन्ने ले लिया है जितना पैसा नरेंद्र मोधी ने अरब पतियों को दिया उतना ही पैसा इंडिया गटबंदन, कॉंग्रेस पार्टी गरीबों को देने जा रही है हमारी पहली योजना, महालक्ष्मी योजना हिंदुस्तान के सारे के सारे गरीब परिवारों की लिस्ट निकालेंगे हर परिवार में से एक महिला चुरी जाएगी और उस महिला के बैंक अकाउंट में सीधा कॉंग्रेस पार्टी साल का एक लाक रुपया महीना का 8500 रुपय डाल देगी खटा-कट, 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 हर महीने 8500 रुपय ऐसा महिला के बैंक अकाउंट में जाएगा मगर परिवार के लिए उसका प्रयोग होगा दूसरी बात नरेंद्र मोदी जी ने हिंदुस्तान को बेरोजगारी का सेंटर बना रखा है जहां भी आप देखो किसी भी युवाजे पूछो क्या करते हो कहते हैं कुछ नहीं करते साथ आठ घंटे इंस्टाग्राइम फेस्बुक पे बैठे रहते हैं क्यूँ? क्यूकि नरेंद्र मोदी जी ने देश में बेरोजगारी भेला दी है सब जगे जो लोग रोजगार देते थे उनको नोट बंदी और गलत जी एस्टी से नरेंद्र मोदी जी ने खतम कर दिया नतीज़ा ये है कि आज हिंदुस्तान में रोजगार पैदा नहीं हो सकता अब जो अमीर घर के बेटे होते हैं रोजगार के मार्केट में गुजने के लिए उनका तरीका होता है उनको एक साल की अप्रेंटिशिप मिलती है टेंप्ररी नौकरी मिलती है उनकी ट्रेणिंग होती है और उनको पैसा मिलता है मगर ये सुविदा हिंदुस्तान के बेरोज़गार युवाओं को नहीं मिलती apprenticeship अरफपती के बेटे कर सकते हैं बड़े बड़े अमीर लोगों के बेटे कर सकते हैं मगर हमारा जो युवा है बेरोज़गार युवा है वो नहीं कर सकता तो हमारी दूसरी योजना जिसको हमने पहली नोकरी पक्की कहा है अब पहली नोकरी पक्की का मतलब बता देता हूँ हिंदुस्तान के सारे के सारे graduates डिपलोमा holders सारे के सारों को हम एक अधिकार देने जा रहे हैं apprenticeship का अधिकार ताली बजाओ थोड़ो पर अब ही मैं आपको समझाऊंगा फिर देखना apprenticeship का अधिकार मतलब हिंदुस्तान के हर युवा को पहली नौकरी का अधिकार हमारी अगली सरकार देने जा रही है जैसे मन्रेगा में रोजगार का अधिकार दिया वैसे ही हम graduate को पहली नौकरी का अधिकार देंगे पहली नौकरी का अधिकार का मतलब हिंदुस्तान के सारे के सारे graduate holder, diploma holder उन सब को एक साल के लिए apprenticeship मिलेगी एक लाख रुपे साल का 8500 रुपे महीने का खटा-खट, खटा-खट, खटा-खट उनके bank account में जाएगा उनकी training होगी और अगर पहले साल उन्हेंने अच्छा काम किया तो उनको permanent नौकरी मिलेगी ये जो apprenticeship वाली नौकरिया होंगी ये private sector में होंगी, public sector units में होंगी, सरकार में होंगी तो करोणों युवाव को training मिलेगी, हिंदुस्तान को एक workforce मिलेगी, trained workforce मिलेगी और हमारे युवाव हैं जो आज सडकों पे घूम रहे हैं, Instagram, Facebook देख रहे हैं उनके bank account में साल का एक लाग रुपया, 8500 रुपय महीने का ठका ठका ठक ठक हमारी सरकार डालेगी आपने देखा होगा, किसान नरेंद्र मोधी के खिलाफ खड़े हैं वो गलत कानून लाए, किसानों के खिलाफ काले कानून लाए, किसान खड़े हुए इंडिया गड़बंदन वाली पार्टी खड़ी हुई, और नरेंद्र मोधी को वो कानून रद करने पड़े अब हम किसानों को जो गैरेंटी दे रहे हैं सबसे पहले अगर नरेंद्र मोधी अरभ पतियों का करजा माव कर सकता है तो कॉंग्रेस पार्टी किसानों का करजा माव करने जा रही है इंडिया गड़बंदन कॉंग्रेस के साथ करजा माव करने जा रहा है और दूसरा, बाकी लोगों को अपने प्रोड़क्स के लिए सही दाम मिलता है बड़ी बड़ी कंपनिया, मार्केट में जो भी बेचती है उन्हें सही दाम मिलता है, किसान को सही दाम नहीं मिलता किसान सिरफ मिनमम सपोर्ट प्राइस, अपने अनाज के लिए, धान के लिए सही दाम मांग रहा है हम हिंदुस्तान के किसान को guaranteed कानूनी minimum support price देने जा रहे हैं उसको अपने धान के लिए शुगर केन के लिए market rate minimum support price मिलेगी सही दाम उसको मिलने जा रहा है और आखरी बात आपसे कहना चाहता हूँ नरेंद्र मोदी ने सेना के खिलाफ हिंदुस्तान के खिलाफ अगनीवीर योजना लागू की है ये योजना हिंदुस्तान के किसी युवा को नहीं अच्छी लगती जैसे हमारी इंडिया गटबंदन की सरकार आएगी ये अगनीवीर योजना को उठा के हम भार पेख देंगे खतम कर देंगे इसकी कोई जरूरत नहीं है हिंदुस्तान को दो तरीके के शहीद नहीं चाहिए एक शहीद चाहिए एक तरीके के शहीद चाहिए शहीद का दर्जा सब को मिले पेंशन सब को मिले कैंटीन सब को मिले दो अलग अलग तरीके के जवान नहीं चाहिए हमें इसलिए अगनीवीर योजना को उठा के फेक देंगे जैसे पहले होता था वैसे करेंगे इन्होंने पाँच अलग तरीके के GST बना रखी है ये GST को हम बदलेंगे एक टैक्स होगा कम से कम टैक्स होगा और आकरी बात हमारे जो मनरेगा का काम करते हैं आश्या आंगनवारी का काम करते हैं सीधा मैं आपको बता देता हूँ जो आश्या और आंगनवारी का काम कर रहे हैं उनकी जो आमदनी है उसको हम दुगना करने जा रहे हैं और जो मिनमम वेज है हिंदुस्तान में उसको हम 400 रुपए कम से कम 400 रुपए का बनाने जा रहे हैं मन्रेगा मतूरों को 400 रुपए मिलने जा रहा है अब आप हमारे जो पांच कैंडिडेट्स हैं अजीज चर्मा जी तारिक अन्वर साहब विमा भारती जी जावेद साहब और जैप्रकाश यादव जी का पूरा समर्तन कीजि बारी बहुमत से इनको जिताइए और इंडिया गजबन्वन की आप सरकार बनाईए आप सब का दिल से धन्यवाद नमस्कार जैप्राइस अपने अनाज के लिए दान के लिए सही दाम मांग रहा है हम हिंदुस्तान के किसान को गैरंटीड कानूनी मिनिममम सपोर्ट प्राइस देने जा रहे हैं उसको अपने धान के लिए शुगर केन के लिए मार्केट ट्रेट मिनिममम सपोर्ट प्राइस देगी कॉंग्रेस पार्टी आर्जेटी और इंडिया गटबंदर और दूसरी तरफ रस्स बीजेपी और हिंदुस्तान के तीन चार अरब पती देखिए ये जो चुनाओ है ये समविदान को बचाने का चुनाओ है रस्स के लोग